Youth destination के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप सभी लोगों का स्वागत है। know your teacher श्रृंखला में आज हमारे साथ हैं समाजशास्त्र, भारतीय समाज विषय के विशेषज्ञ गौतम आनंद सर, जिनका दस से बारह वर्षों का अनुभव रहा है सिविल सेवा के विद्यार्थियों को पढ़ाते हुए, और बहुत सारे विद्यार्थी चयनित हैं आज सर के निर्देशन में, गाइडेंस में। हाल ही में सर का लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश के थ्रू असिस्टेंट प्रोफेसर में चयन हुआ है। तो सर से आज हम जानेंगे कि सिविल सेवा में जो भारतीय समाज विषय है उसकी क्या उपयोगिता है, उसकी क्या प्रासंगिकता है, उसके बारे में सर आज बताएंगे। और इस श्रृंखला में हमारे सहयोगी बी के मिश्रा सर हैं, Manish Sir हैं, तो ये लोग भी इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाने में हमारा सहयोग करेंगे। तो आइए सर से जानते हैं सर के बारे में पहले, और फिर कैसे ये आपकी मदद करेंगे इस विषय के बारे में।
बहुत बहुत धन्यवाद अश्विनी सर आपका। सबसे पहले youth destination जो यह प्रोग्राम लेकर आया है, यह अपने आप में एक अच्छा कार्यक्रम है। कक्षा में आने से पूर्व छात्रों में यह एक जिज्ञासा होती है कि वो अपने शिक्षक शिक्षक को, अपने मार्गदर्शक को जान पाएं। तो मेरे हिसाब से एक अच्छी पहल है जहां हम कक्षा में जाने से पूर्व अपने विषय विशेषज्ञ या शिक्षक मार्गदर्शक उनको जान पाएं। पहले मैं आपको अपना संक्षिप्त परिचय दे दूं। नाम तो अश्विनी सर ने बता ही दिया आपको, मेरा नाम गौतम आनंद है और पिछले लगभग बारह तेरह वर्षों से मैं सिविल सेवा परीक्षा से संबंधित विभिन्न संस्थानों के साथ जुड़कर छात्रों का मार्गदर्शन करता रहा हूं। वर्तमान में अगर मैं कहूं तो राजधानी दिल्ली के साथ साथ देश के अन्य शैक्षणिक केंद्रों पर नियमित रूप से मैं अध्यापन करता रहा हूं और मेरा जो अध्यापन का क्षेत्र रहा है उसमें समाजशास्त्र, भारतीय समाज, सामाजिक न्याय एवं अंतर्राष्ट्रीय संबंध से जुड़े विषय रहे हैं। ईश्वर की अनुकंपा और आप सभी का सहयोग से इस वर्ष मेरा चयन लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश द्वारा असिस्टेंट प्रोफेसर sociology के रूप में हुआ। तो मुझे लगता है कि अब मैं अब आपके भविष्य को निखारने में एक प्रोफेसर के रूप में मेरी और भी निर्णायक भूमिका खास करके एक मार्गदर्शक के रूप में समय समय पर हो सकती है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सिविल सेवा परीक्षा भारत की सबसे प्रतिष्ठित सेवा परीक्षा है। प्रत्येक वर्ष लगभग बारह तेरह लाख विद्यार्थी इस परीक्षा में शामिल होते हैं, जिसमें पांच छह लाख लोग वास्तव रूप में प्रीलिम्स के पार्ट पर अपीयर होते हैं। फॉर्म फिलअप बारह तेरह लाख के आसपास होता है, जबकि प्रीलिम्स एग्जाम में पांच से छह लाख के बीच में बच्चे प्रत्येक वर्ष बैठते हैं। अगर हम पिछले चार पांच वर्षों के जो भी सीट की बात करें तो लगभग आठ सौ से हज़ार के बीच में सीट रहती है प्रत्येक वर्ष। तो यह एक कठिन परीक्षा है जहां एक एक नंबर पर हजारों विद्यार्थियों का सिलेक्शन या रिजेक्शन की प्रक्रिया से उन्हें गुजरना होता है। हर विषय का अपना विषय के रूप में महत्व है। आज की परिचर्चा चूंकि मेरे विषय पर आधारित है तो मैं आपको बताऊंगा कि भारतीय समाज जो खंड है सामान्य अध्ययन मुख्य परीक्षा के प्रश्न पत्र प्रथम में, उसका क्या महत्व है। देखो बच्चों, सबसे पहले तो आपको इस परीक्षा के बारे में एक बात जानना जरूरी है कि यह परीक्षा अकादमिक परीक्षा नहीं है, यह परीक्षा कॉम्पिटिटिव एग्जाम की नेचर की है, यानी यह प्रतियोगिता परीक्षा है। यहां पर अन्यों से बेहतर आपको परफॉर्म करना है, यानी यहां पर आपने क्या व्यक्तिगत ज्ञान अर्जन किया है, आपकी व्यक्तित्व में क्या अच्छाइयां क्या बुराइयां, इसके बनिस्बत दूसरों की तुलना में आपके ज्ञान का फलक कितना विस्तृत है, आप कितना किसी भी विषय को गहराई में समझते हैं, यह बात अधिक मायने रखती है। तो मेरा कहना है कि आप अच्छे विद्यार्थी न बनकर अच्छे परीक्षार्थी बने, यानी एक अच्छा एग्जामिनी और एक अच्छा स्टूडेंट के बीच डिफरेंस को आपको पहले समझना होगा। एक अच्छा स्टूडेंट जो होता है उसे अपने विषय का विशद ज्ञान होता है। अगर आप उसे उस विषय से संबंधित कोई भी बात पूछें तो वो गहराई में जाकर आपको बताता है। वहीं दूसरी ओर एक अच्छा परीक्षार्थी जो है उसे भले ही किसी विषय के बारे में गहराई में पता ना हो, लेकिन उसे इतना पता है कि कितना और क्या पढ़ लिया जाए जिससे कि इस एग्जाम को क्रैक किया जाए। और हम यहां पर विद्वान बनने नहीं आए। जी एस के चारों पेपर में बहुत सारे विषय हैं, इतिहास, भूगोल, राज्य व्यवस्था, सामाजिक न्याय, समाज, अर्थव्यवस्था, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, नीतिशास्त्र, आंतरिक सुरक्षा, बहुत सारे ऐसे विषय हैं। एक साथ सभी विषयों पर हम विशेषज्ञता कतई हासिल नहीं कर सकते। तो जाहिर सी बात है कि रणनीति इसमें एक बेहद महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है। और जब मैं बात करूं भारतीय समाज का तो यह पेपर वन में शामिल है। और विगत वर्षों में यदि आप देखें तो मुख्य परीक्षा के खंड में मिनिमम पांच और अधिकतम आठ सवाल इस खंड से पूछे जाते रहे, यानी कम से कम पचास से साठ नंबर और अधिकतम अस्सी से नब्बे नंबर तक के सवाल इस खंड से पूछे जा रहे हैं। अब अगर आप सोचें कि ढाई सौ मार्क्स का पूरा का पूरा जी एस पेपर वन है और यदि उसमें किसी पर्टिकुलर सेगमेंट से पचास से लेकर अस्सी नंबर तक के सवाल आ रहे हैं तो उसका सिग्निफिकेंस अन्य विषयों की तुलना में कम नहीं है। और हम अपनी तैयारी के दौरान करते क्या है कि जब जी एस पेपर वन की बात करें तो हम इतिहास और भूगोल को पढ़ते हैं, पढ़ना चाहिए।
इसमें कोई शक नहीं कि वो प्रीलिम्स में भी है और मेंस में भी है, तो अपेक्षिक महत्व रिलेटिव उसका इंपॉर्टेंस अधिक है। परंतु मुख्य परीक्षा की रणनीति बनाते वक्त आपको जब भी रणनीति बनाए पेपर वन के समग्र पहलू, मैं यह नहीं कहूंगा कि सिर्फ पेपर वन, एंटायर जी एस के सिलेबस का थरली आपको स्टडी करना चाहिए और उस कॉन्टेक्स्ट में आपको अपनी स्ट्रेटजी बनानी चाहिए। तो अगर पेपर वन की बात करें तो सोसाइटी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जहां से पांच से आठ सवाल आते हैं। तो जब भी पढ़ें आप इसको गहराई में पढ़ें, इसको नजरअंदाज ना करें। उम्मीद करता हूं कि आपके सवाल का जवाब सर मिला होगा।
जी।
इसका मतलब ये है कि अगर बच्चे सब समाज, भारतीय समाज के अगर पोर्शन को ठीक से अटेंड कर ले, पचहत्तर से अस्सी नंबर इन्हें यहाँ कंफर्म हो सकता है और इसका बड़ा एक योगदान होगा जी फर्स्ट पेपर में और साथ साथ उनकी सफलता।
जी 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 सर, इस चर्चा को आगे बढ़ाते हुए कुछ विद्यार्थियों के प्रश्न हैं जो मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ।
सर, जैसा कि हमारे विद्यार्थियों की हम अभी बात कर रहे हैं भारतीय समाज के बारे में और एक सिविल सर्वेंट बनने की बात करते हैं, तो सबसे पहले उनको हमारे भारत को जानना प्राथमिकता देना चाहिए, जो कि हम सबसे बेहतर भारतीय समाज के तहत ही जान सकते हैं।
हम्म
जब तक हम नहीं जान सकते हैं तो हम उनको सुशासन देने का वादा नहीं कर सकते हैं, जो कि हमारे कंधों पे जिम्मेदारी होगी सिलेक्शन होने के बाद है सर।
बिल्कुल सत्य बात, बिल्कुल।
तो इन बातों को ध्यान में रखते हुए सर, और साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि जो हमारा इतिहास है और भूगोल है, जिसकी महत्ता थोड़ी ज़्यादा है पेपर वन में और अपने आप में वो वास्ट भी है, तो बच्चों को एक ऐसा कुछ आप बताएं कि नेचर ऑफ क्वेश्चन किस तरह के आते हैं, वो किस तरह से उसका प्रिपरेशन करें नेचर ऑफ क्वेश्चन को ध्यान में रखते हुए, जिससे कि उनका पेपर वन आसान हो जाए और थोड़ा बेहतर मार्क्स ला पाए।
बहुत ही महत्वपूर्ण आपने प्रश्न पूछा है। सही बात है कि अगर आपको एक बेहतर एडमिनिस्ट्रेटर यानी प्रशासक बनना है तो आपको अपने समाज की एक जमीनी स्तर की सच्चाई का ज्ञान होना चाहिए। एक बेहतर प्रशासक तभी आप हो सकते हैं जब आप भारतीय समाज, संस्कृति, प्रथा, परंपरा, जाति, धर्म आदि को गहराई में समझते हो, क्योंकि आप नीति निर्माण के पार्ट नहीं हैं, आप नीतियों के प्रभावी क्रियान्वयन के अधिकारी हैं। यानी गवर्नमेंट जो भी पॉलिसीज बनाती है उसको एग्जीक्यूट करना, सर्विस को डिलीवर करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो जब तक आप किसी भी समाज को गहनता के साथ नहीं जानेंगे तब तक आप एक बेहतर प्रशासक के रूप में परिवर्तित नहीं हो पाएंगे। जैसे मसलन हमारे देश में गरीबी है, महंगाई है, लैंगिक भेदभाव है, जाति धर्म के आधार पर तमाम प्रकार की समस्याएं। मान लीजिए एक प्रशासक के रूप में आप वुमेन एम्पावरमेंट के लिए गवर्नमेंट की पॉलिसी को आप एग्जीक्यूट करने किसी भी एरिया में जाते हैं, अगर आप उस एरिया के बारे में उसके सामाजिक ताने बाने को नहीं समझते तो आप वहां पर गहराई से उस पॉलिसी को आप इंप्लीमेंट ही नहीं कर पाएंगे। जैसे भारत के कई हिंदी भाषी क्षेत्र हैं जहां पैट्रियार्की बहुत हद तक आज भी समाज की जड़ों में विद्यमान है।
जहां महिलाओं को लेकर सामाजिक जीवन में, आर्थिक जीवन में तमाम प्रकार की भेदभाव या वर्जनाएं हैं। वैसी स्थिति में अगर आप प्रशासक के रूप में नारी सशक्तिकरण के प्रयासों को अंजाम देंगे तो यह कभी भी जमीनी स्तर पर फलीभूत नहीं हो पाएगा। इसलिए अपने समाज को जानना एक न सिर्फ प्रशासक के रूप में बल्कि एक मनुष्य होने के नाते भी यह हमारी नीड है। तो अगर हम अपने समाज को जानते हैं तो अच्छी बात है, प्रशासन के स्तर पर, शासन के स्तर पर यह मददगार होगा। जहां तक आपके दूसरे प्रश्न का सवाल है कि नेचर ऑफ क्वेश्चन क्या है, देखिए U P S C unpredictable public service commission के रूप में भी जाना जाता है। आप उसकी स्ट्रैटेजी, उसके क्वेश्चन पूछने के ढर्रे को आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। You can't imagine कि अगले साल हो सकता है Indian society सेगमेंट से दो सवाल आए, हो सकता है कि अगले साल हिस्ट्री से पंद्रह सवाल हो। यूपीएससी ने ऐसा दिखाया भी है। दो हज़ार तेरह में सिलेबस परिवर्तित हुआ और इतिहास का विषय से उस वर्ष चौदह सवाल प्रश्न आए। अब आप सोचिए कि बीस प्रश्नों में सर आप इमेजिन करिए कि एक पर्टिकुलर खंड से चौदह सवाल आ गए। तो यूपीएससी की स्ट्रैटेजी को आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। फिर भी जो मेरे बारह तेरह वर्षों के अनुभव रहे हैं उसके आधार पर कुछ तो मैं गेस कर सकता हूं कि नेचर ऑफ क्वेश्चन क्या रहा है। विगत पांच छह वर्षों में प्रश्न का प्रारूप प्रत्येक वर्ष बदलता रहा है। किसी वर्ष किसी वर्ष करंट बेस्ड सवाल आते हैं जहां पर जो भी समसामयिक सामाजिक सरोकारों से जुड़ी घटनाएं हैं राष्ट्रीय स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो भी मुद्दे हैं उसको टॉपिक के साथ क्लब करके सवाल रखा जाता है। कई बार आपकी अवधारणात्मक स्पष्टता को चेक करने के लिए सवाल रहता है और कई बार अवधारणा प्लस व्यावहारिक आयाम को जोड़ करके प्रश्न रहता है। जैसे अगर मैं कहूं साफ शब्दों में तो तीन प्रकार के प्रश्न आते हैं। First question to check your conceptual clarity, whether you know any particular concept <coughs> in detail और नॉट. यानी आप किसी भी पर्टिकुलर, जैसे मान लीजिए पैट्रियार्की एक कंसेप्ट है। अब पैट्रियार्की है क्या, अगर आपको पता ही नहीं है तो आप जेंडर डिस्क्रिमिनेशन क्या होता है उसको आप नहीं समझ पाएंगे। तो अवधारणात्मक स्पष्टता पहला टाइप। टाइप टू, कोई भी कंसेप्ट है उसके व्यवहारिक संदर्भों से जोड़कर, जैसे पितृसत्ता किसी भी महिला को आर्थिक क्षेत्र में कैसे बाधित करती, तो पैट्रियार्की एक कंसेप्ट है और इकोनॉमिक स्फीयर में वो कैसे वुमेन के लिए एक ऑब्स्टिकल है, ये उसका एक प्रैक्टिकल डायमेंशन है। तो दूसरा अवधारणा प्लस व्यावहारिक आयाम। और बात करें हम तीसरा, उसमें समसामयिक मुद्दे, करंट बेस्ड, उसको कंसेप्ट प्लस प्रैक्टिकल एस्पेक्ट से जोड़कर, यानी तीन टाइप के सवाल सर इस परीक्षा में मेरे खंड में आते हैं।
सर आपने बहुत ही बेहतर तरीके से और समग्रता के साथ बताया इसका समाधान। साथ ही में मैं एक बात देखता हूँ कि हो सकता है कि यूपीएससी एक या दो ही क्वेश्चन किसी साल पूछ ले, इनडायरेक्टली, लेकिन डायरेक्टली, लेकिन इनडायरेक्टली तो कहीं ना कहीं चाहे हमारा वो किसी विषय से प्रश्न हो, वो हमारे भारतीय समाज से जुड़ा होता ही होता है। तो अगर इसका हमारा कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी नहीं है, व्यवहारिक स्तर पर उसका हमारा ज्ञान नहीं है, फिर उसको इम्प्लीमेंटेशन स्तर पर हमें अगर ध्यान ज्ञान नहीं है, ऑब्वियसली उसको हम प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं कर पाएंगे।
जी जी बिल्कुल।
तो इस संदर्भ में बहुत ही हमें धन्यवाद आपका, हमारे बच्चों का आपने मार्गदर्शन किया।
सर से ये जानने की कोशिश की जा सकती है कि क्या इसकी उपादेयता निबंध में भी है और निबंध और साक्षात्कार में भी इसकी उपादेयता कैसे है, कैसे इसकी सहभागिता है, ये भी हम सर से जानने की कोशिश करें कि किस तरह निबंध और साक्षात्कार में इसकी उपयोगिता है।
जी।
जहां तक बात है निबंध साक्षात्कार, पूरे एग्जाम की स्कीम को आप अगर देखेंगे तो यह एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है। हम उसको प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू इस पार्ट पर उसको अलग अलग देखकर इस तैयारी को न करें। कई बार छात्रों के लिए ऐसी रणनीति उनके लिए समस्या भी उत्पन्न करती है। जैसे हम एग्जाम्पल से समझें, मान लीजिए आप पॉलिटी की तैयारी करते हैं और पॉलिटी से प्रीलिम्स के पार्ट पर पंद्रह से बीस सवाल अक्सर पूछ लिए जाते हैं। अगर आपने पॉलिटी को मुख्य परीक्षा के संदर्भ में न पढ़कर सिर्फ प्रीलिम्स के कॉन्टेक्स्ट में पढ़ा है तो उस पंद्रह बीस सवाल में आप पांच छह से ज्यादा नहीं कर पाएंगे। तो किसी भी विषय को आप प्रीलिम्स, मेंस इन सब में बांटकर ना देखें। अब रही बात कि मेरे विषय की निबंध या साक्षात्कार में उपयोगिता है या नहीं है, तो आपने बिल्कुल सही कहा, विगत दो वर्षों से थोड़े अमूर्त प्रकार के निबंध, दार्शनिक निबंध निबंध पूछे जा रहे हैं, फिलोसॉफिकल एस्पेक्ट के। परंतु यदि इन दो वर्षों को छोड़ दिया जाए तो विगत वर्षों में समाज, सामाजिक सरोकारों से जुड़े निबंधों की तादाद ठीक ठाक रही है और आपकी सफलता में निबंध एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि जी एस के एक पेपर इतना वेटेज है। और अगर आपने निबंध की व्यवस्थित तैयारी कर, की है तो वह रैंकिंग में आपको या अंतिम मेधा सूची में आपके स्थान को पक्का करती है। तो निबंध में खास करके नारी से संबंधित मुद्दे, जाति और राजनीति संबंधित, धर्म संबंधित मुद्दे, राष्ट्र के समक्ष जो भी समीचीन समस्याएं हैं उनसे संबंधित मुद्दे, ये सब मुद्दे या भारतीय संस्कृति, प्रथा, परंपरा, इनमें आए द्वंद्व, इनमें आए विरोधाभास या वैश्वीकरण जैसे पहलुओं से अक्सर निबंध रहते हैं। तो इस विषय का निबंध के पार्ट में अपना महत्व है। अब रही बात सर की कि सर ने कहा कि साक्षात्कार के संदर्भ में भी क्या इसकी उपयोगिता है। बिल्कुल, एक संदर्भ में साक्षात्कार बोर्ड आपसे क्या जानना चाहता है, वह आपके ज्ञान का परीक्षण नहीं करता, वह आपका एक व्यक्तित्व के रूप में परीक्षण करता है, क्योंकि ज्ञान का परीक्षण पूर्व में ही मुख्य परीक्षा के दौरान किया जा चुका है। एक प्रशासक के रूप में आप सामाजिक ताने बाने में फिट बैठेंगे या नहीं, क्योंकि आपको पब्लिक का फेस बनना है।
आपको ग्रामीण क्षेत्र में जाकर अपनी सेवा देना है, आपको सुदूरवर्ती क्षेत्र में जाकर जहां पर हो सकता है कोई व्यक्ति अनपढ़ हो, हो सकता है कि कोई व्यक्ति थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा हो, ऐसी स्थिति में अगर आपके व्यक्तित्व में एडेप्टेबिलिटी नहीं हो, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं हो, या आपके व्यक्ति में विभिन्न परिस्थितियों से सामंजस्य करने का यदि गुण न हो तो आप प्रशासक नहीं बन पाएंगे। तो साक्षात्कार बोर्ड आपके व्यक्तित्व के विविध आयामों को भी टटोलने की कोशिश करता है। और रही बात भारतीय समाज की, तो समाज से जुड़े सरोकारों से निबंध के अलावा साक्षात्कार में भी अक्सर प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। जैसे विगत पिछले वर्ष भी लैंगिक भेदभाव संबंधित, जाति और राजनीति संबंधित, मॉब लिंचिंग, सांप्रदायिकता, इन तमाम धर्मनिरपेक्ष राष्ट्रवाद बनाम धर्माधारित राष्ट्रवाद, इन सब पहलुओं से साक्षात्कार में भी ठीक ठाक सवाल रहते हैं। तो एक संदर्भ में सर इसकी निबंध और साक्षात्कार दोनों में उपयोगिता बढ़ जाती है।
चलिए सर, बड़ा अच्छा लगा। अब एक बात और बच्चों के मन में लगे, लगेगा कि इसकी तैयारी करने के दौरान बच्चों को क्या क्या समस्या आ सकती है और किन किन स्रोतों से अध्ययन किया जा सकता है। सर अगर लगे हाथ ये भी एक बार क्लियर हो जाए तो हमें लगता है कुछ बच्चों के मन में जो प्रश्न आया है ये भी खत्म हो जाए कि सोर्स क्या हो सकता है और कहाँ कहाँ चैलेंजेस हैं इसे तैयार करने।
बहुत ही सही सवाल है और परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही प्रासंगिक सवाल आपने सर पूछा। देखिए, यह एक ऐसा विषय है जिसके बारे में ज्ञान कक्षा में आने से पूर्व ही आपके पास होता है। यानी आप एक सामाजिक प्राणी हैं, सामाजिक प्राणी होने के नाते आप किसी न किसी जाति, धर्म, परिवार, किसी न किसी सामाजिक संस्था से जुड़े हैं। तो जब आप इस विषय को पढ़ते हैं तो कुछ विषयगत पहलू के बारे में आपके पास ज्ञान पूर्व से मौजूद होता है। यह बात और है कि वह अवधारणात्मक स्पष्टता वाला ज्ञान नहीं है। जैसे एक पान के दुकान पर बैठे किसी व्यक्ति से भी पूछोगे कि विवाह में क्या परिवर्तन आ रहा है, जातिवाद इस देश में है अथवा नहीं, तो वो भी कुछ ना कुछ अपनी राय रखेगा ही। और ऐसा नहीं कि उसकी राय जो है वो अवधारणात्मक पक्षों से बिल्कुल ही इतर हो। तो इस विषय के बारे में पहले तो तैयारी कैसे करें, इसके लिए सर ने कहा कि क्या स्रोत इस्तेमाल किया जाए। आपके पास मौलिक और प्रामाणिक स्रोत N C E R T किताब है। आप कक्षा ग्यारह और कक्षा बारह, कक्षा ग्यारह की तो बात नहीं करूंगा मैं, कक्षा बारह मुख्य रूप से समाजशास्त्र की आप जो भी N C E R T की किताब है उसको अच्छे से आप पढ़ लें। इसके अलावा जो भी आप अखबार या मैगजीन कुछ भी पढ़ते हैं, अगर उसमें सामाजिक सरोकारों से जुड़े अगर कोई भी निबंध, आलेख कोई भी आता है तो उसको थोड़ा गहराई में पढ़ें।
जैसे मान लीजिए नकाब को लेकर कोई इशू चल रहा है, मुस्लिम महिलाओं के तीन तलाक संबंधित बात को लेकर कोई विमर्श चल रहा है, या हो सकता है कि जाति और राजनीति पर कोई आलेख आया है, तो आप उन स्रोतों को, प्रामाणिक स्रोतों का इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कक्षा बारहवीं क्लास की एन सी ई आर टी इसके लिए बहुत हेल्पफुल है। इसके अलावा भारतीय समाज से संबंधित कई किताबें बाजार में उपलब्ध हैं। अब देखिए, कोई भी एक किताब अपने आप में परिपूर्ण नहीं होती है, लेकिन रेफरेंस ग्रुप के, रेफरेंस बुक के रूप में आप उसमें से किसी भी पुस्तक का इस्तेमाल कर सकते हैं। चैलेंजेस क्या क्या आते हैं, तो पहला चैलेंज तो मैंने आपको बता दिया कि इसके बारे में कुछ चीजें पहले से ही आपके पास कच्ची सामग्री आपके ब्रेन में है, तो ऐसा ना हो कि आप उसी कच्ची सामग्री को अपनी उत्तर पुस्तिका पे उड़ेल दें आप। तो उसमें अवधारणात्मक क्लैरिटी चाहिए, उसमें सारगर्भित पक्ष होनी चाहिए, उसमें विश्लेषण होना चाहिए। तो पहली समस्या, सामाजिक सरोकारों से जुड़े उत्तर को आप कैसे व्यवस्थित रूप में लिखें, नंबर वन। अब एक दिन में बच्चों ये होगा नहीं, लेकिन अगर लगातार सतत आपने आंसर राइटिंग इंप्रूवमेंट के लिए प्रयास किया तो आप बेहतर कर पाएंगे। तो पहली समस्या आंसर राइटिंग। दूसरी समस्या, इसमें हम कई बार इसको नजरअंदाज करते हैं, लगता है कि इस बारे में तो समाज के बारे में बहुत सारी बातें पता ही है, तो क्या पढ़ना, थोड़ा बहुत करंट वरेंट देख लिया काम चल जाएगा। ये अप्रोच सुसाइडल हो सकता है आपके लिए इस परीक्षा की दृष्टि से। आप किसी भी विषय को यूं तुम रफा दफा करके आप नहीं देख सकते। इस विषय के एक एक टॉपिक को आपको गहराई में जाकर पढ़ना होगा, यानी सोसाइटी में जितने भी टॉपिक है उसका आपको समग्र अध्ययन करना होगा। तीसरी समस्या, बच्चों प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, उसके पैटर्न, उसकी स्ट्रैटेजी, किस टॉपिक से कितने सवाल आ रहे नहीं आ रहे, इसका आप कोई भी एनालिसिस नहीं करते, यानी आपको थोड़ा ट्रेंड को भी एनालाइज करना चाहिए। अगर ये सब बात करेंगे तो आपकी सोसाइटी के पेपर में भी अच्छा कर पाएंगे।
सर, आपने इतनी सरलता से और समग्रता के साथ में जितने महत्वपूर्ण बिंदु थे हमारे छात्रों का जो प्रिपरेशन कर रहे हैं भारतीय समाज से जुड़ा हुआ, आपने इतना अच्छे से इसका आंसर दिया, समाधान दिया, उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद आपका। और साथ में हम ये उम्मीद करेंगे कि हमारे जो ऑनलाइन छात्र देख रहे हैं, अगर उनकी फर्दर कोई क्वेश्चंस होंगे, क्वेरीज होंगे, चाहते हैं किसी और तरह का फर्दर मार्गदर्शन के लिए, तो हम आपसे ये अपेक्षा करेंगे कि आप पुनः आकर के हमारे छात्रों का मार्गदर्शन करेंगे। इसके लिए youth destination की तरफ से आपको तहे दिल से धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।